हेलो फ्रेंड्स, हमारे YouTube channel घर संसार वास्तु शास्त्र में आपका हार्दिक स्वागत है। फ्रेंड्स, आपको मैं बताने जा रहा हूं, कभी ना करें भगवान की इन मूर्तियों के दर्शन, नहीं तो झेलने पड़ेंगे कई दुख। इस जानकारी को बताने से पहले यह मैं आपको बता दूं, हमारे YouTube channel घर संसार वास्तु शास्त्र को आपने सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम इसी चैनल के माध्यम से वास्तु शास्त्र से संबंधित वो सारी जानकारियां लेकर आएंगे जिन्हें आप अपनाएंगे तो आपके घर संसार में सुख समृद्धि आएगी। हर किसी के घर में भगवान की मूर्तियां और तस्वीर होती ही हैं, लेकिन बहुत ही कम लोग जानते होंगे कि सभी मूर्तियां शुभ प्रभाव देने वाली नहीं होती। वास्तु के अनुसार कई मूर्तियां ऐसी भी होती हैं जिनके दर्शन करना मनुष्य के लिए अशुभ प्रभावों का कारण भी बन सकता है। आज हम आपको भगवान के ऐसे ही कुछ स्वरूप और मूर्तियों के बारे में बताने जा रहे हैं जिनके दर्शन करना अच्छा नहीं माना जाता। तो आइए जानते हैं इनके बारे में। भगवान की मूर्ति घर में इस तरह रखनी चाहिए कि इनके पीछे का भाग यानी पीठ दिखाई नहीं दे। भगवान की पीठ का दिखना शुभ नहीं माना जाता। पूजा स्थल में एक ही भगवान की दो मूर्तियां रखना भी अच्छा नहीं होता है, खासतौर पर अगर दोनों मूर्तियां आसपास या आमने सामने हों। ऐसी मूर्तियों के दर्शन करने से बार बार लड़ाई होती है। भले ही किसी मूर्ति से कितनी ही गहरी आस्था जुड़ी हो, लेकिन मूर्ति खंडित हो जाए तो उसके दर्शन करना अच्छा नहीं होता। ऐसी मूर्ति के दर्शन या पूजा करना अशुभ फलों का कारण बनता है। मंदिर में भगवान की ऐसी मूर्ति रखनी चाहिए जिनमें उनका मुंह सौम्य और हाथ आशीर्वाद के मुद्रा में हो। रौद्र और उदास मूर्ति के दर्शन करने से नकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है।
भगवान की ऐसी किसी मूर्ति के दर्शन नहीं करना चाहिए जिनमें वे युद्ध करते या किसी का विनाश करते नजर आएं। ऐसी मूर्ति के दर्शन करना भी दुखों का कारण बन सकता है। तो ये थे फ्रेंड्स, कभी ना करें भगवान की इन मूर्तियों के दर्शन, नहीं तो झेलने पड़ेंगे कई दुख। फ्रेंड्स, ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। भगवान आपके और आपके परिवार को हमेशा खुश रखे। धन्यवाद।